दोस्तो भूल जो ABDBS के छकेशों के मुंबाई इंडियन्स की टीम में धमाल मचानी आ रहा है या दुनिया का सबसे बड़ा सिक्सर किंग तो क्या खबर की पूरी जानकारी और कौन है वो खिलाडी सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप भी मुंबाई इंडियन्स टीम और रोहिस सर्मा को बहतरी खिलाडी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब के लिजए तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों आपको बतादे आईपियल 2022 को सुरू होने में मातरव आठ दिनों का समय रह गया है पहला मुकाबला चैनल और केके आर के बीच खिला जाएगा इसे के साथ आईपियल 2022 की सुरूआत हो जाएगी आपको बतादे मुंबाई की टीम अपना पहला मुकाबला दिली के खिलाब खेलने वाली यह मुकाबला 27 तारीक को भारती समयान सार दोपार 3 बच के 30 मिट से खिला जाएगा आपको बतादे इस सीजन आईपियल में सभी टीमें बदली बदली नजर आएगी क्योंकि दूस्तो मेगा आकशन में सभी टीमें अपने पने खिलाडियों को रिटार नहीं कर पाई जिसके चलते हर टीम का खिलाडी दूसरी टीम में चला गया है इस बार टीमों की बीच संख्या बढ़ गई तो मैचों की भी संख्या बढ़ गई आपको बदा दे इस बार आईपेल में कुल 10 टीमों के बीच 74 लीग स्टेयल अफाइनल के मुकाबले खेले जाने वाले हैं ऐसे में अगर बात करें मुंबाई इंडियाज टीम के बारे में तो दोस्तो मुंबाई की टीम आईपेल की सबसे सफ़ल टीम मानी जाती है इस बार मुंबाई की टीम को मेगा आक्सन में तगरा जटका लगा है क्योंकि इनके दोस्तो बेहतरीन अनुवई बले बाज इनकी टीम से चले गए हैं तो वहीं इस बार जो टीम बनाई गी है वह टीम अनुवई और युवा बले बाजों के मिसरंट से बनाई गी है तो कुल मिलाकर एक नई टीम देखने को मिलने वाली है इसमें दोस्तो एक ऐसा नाम है जिसकी बल्ले बाजी देखने के लिए हर फैंस काफी ज़िदा एकसाइटेड नजार रहा है दोस्तो यह नाम साउथ अफरीका के बेबी डीबिलियर्स का है आपको बतादे अंडर 19 वर्ड कब में इन्होंने शानदार बल्ले बाजी का नजारा पेस करते हुए छे मुकाबलों में पांसो छेरन में इसके लाए इन्होंने साथ विकेट भी लग चट कहे थे तो दोस्तो बड़े फिलाले इतनी मिलते हैं कि लिए वीडियों